नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। Mission UGC NET/JRF exam इतिहास भाग 202 में, जिसकी परीक्षा जुलाई में संभावित है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए यानी भाग 202 का, तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इसमें सही सुमेलित नहीं है ये पूछा है, इसका आंसर हो जाएगा सी, तेज बहादुर सप्रू ट्रिब्यून। ये सही सुमेलित नहीं है। हाँ, ट्रिब्यून का जो है ये पुस्तक का नाम है, ये समाचार पत्र का नाम है ये ट्रिब्यून, और इसके जो है संपादक या जो निकालते थे वो थे हरकिशन लाल। हरकिशन लाल थे ट्रिब्यून के, नौ की तेज बहादुर सप्रू। इसके अलावा सिराजुद्दीन अहमद जहांगीर ये सुमेलित है, और लालचंद राजनीति से स्वतः त्याग ये भी सुमेलित है, अबुल कलाम आज़ाद अल हिलाल ये भी सुमेलित है। तो तेज बहादुर सप्रू का ये जो है ट्रिब्यून नहीं है, ये है हरकिशन लाल का। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव दिया? यानी सबसे पहले जो है बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं का बहिष्कार का सुझाव किसने दिया था? तो वो दिए थे कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी ने। यानी कृष्ण कुमार मित्र जो है एक साप्ताहिक पत्रिका निकालते थे संजीवनी। इसमें जो है ब्रिटेन की वस्तुओं का या विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार का सुझाव के बारे में वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन है, अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के संदर्भ में सिपाही विद्रोह के कारण थे, तो इसके कारण क्या थे? देखिए पहला दिया इसमें, इसके अनुसार आप उपरोक्त में से कथन आपको आंसर देना है। पहला देश में ब्रिटिश भारतीय सेना में यूरोपीय तथा भारतीय दलों की संख्या में असमानता है, ये गलत है, ये ये कारण नहीं था।
दूसरा दिया है जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट के अंतर्गत बंगाल आर्मी के सभी रंगरूटों को भारत के भीतर अथवा बाहर सेवा के लिए तत्पर रहने का आदेश था, ये सही है। दूसरा, तीसरा है इसमें इनफील्ड राइफल को समाविष्ट करना, ये भी सही है। यानी दो और तीसरा ऐसे कारण थे जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का विप्लव का कारण बना था। तो इसका आंसर आ जाएगा बी, दो व तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपरोक्त में से कौन सा कथन इसमें सही है। तो चलिए देखते हैं, इसमें दिया है पहला, इसमें भारतीय प्रेस से संबंध विनिमय को सर चार्ल्स मैटकाफ द्वारा रद्द करने के फलस्वरूप 1835 से सत्तावन ईस्वी के दौरान भारतीय प्रेस शासकीय नियंत्रण से स्वतंत्र हो गई थी, सही है ये। दूसरा है 1908 के समाचार पत्र अधिनियम न्यूज़ पेपर एक्ट के अंतर्गत जिला मजिस्ट्रेट के पास अधिकार था कि वह किसी ऐसे मुद्रालय का अधिग्रहण कर ले जहां ऐसा समाचार पत्र प्रकाशित होता है जो हिंसा को भड़काता है, ये भी सही है। तीसरा दिया है 1910 के भारतीय प्रेस अधिनियम इंडियन प्रेस एक्ट को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत सरकार द्वारा निलंबित कर दिया गया था ताकि युद्ध की तैयारी में भारतीय राष्ट्रवादियों का सहयोग प्राप्त हो सके, ये गलत था इसमें, यानी एक और दो इसमें सही है तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, वुड्स डिस्पैच के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और इनमें से कौन सा जो है अभिलक्षण सही है, कूट के माध्यम से आंसर लगाना है। तो चलिए देखते हैं इसमें वुड्स के पहला दिया इसमें उच्च पाठ्यक्रमों के अध्ययन, उच्च पाठ्यक्रमों के अध्ययन के लिए मेधावी विद्यार्थियों की सहायता के लिए छात्रवृत्ति की एक नियमित पद्धति की स्थापना की गई, सही है। दूसरा है निजी प्रयत्नों से स्थापित किए गए शिक्षा संस्थानों को सरकारी कोष से अनुदान दिलाने में सहायता करना, ये भी सही है। तीसरा है नैतिक तथा धार्मिक शिक्षा को पाठ्यक्रम का एक महत्वपूर्ण अंग बनाने का प्रावधान, धार्मिक शिक्षा के लिए प्रावधान नहीं था तो ये गलत है। तो यानी कि एक और दो इसमें सही है तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एक और दो इसमें सही है। और वुड डिस्पैच प्रावधान कब लाया गया था इसका डेट आपको पता होगा अठारह सौ चौवन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर छः है सुमेलित करने के लिए, देखिए यहाँ पर आ भी गया है वुड डिस्पैच इसमें एक है, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। वुड डिस्पैच अभी बताएं डेट किस वर्ष स्थापना हुई थी, तो अठारह सौ चौवन में। हंटर कमीशन, तो हंटर कमीशन की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी अठारह सौ बयासी में। यूनिवर्सिटीज एक्ट इसकी स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ चार में। सैडलर कमीशन की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में सैडलर कमीशन की स्थापना हुई थी। इस प्रकार ये सुमेलित है।
क्वेश्चन नंबर सात है, सम्मति का आयु अधिनियम यानी एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को बनाने के प्रयासों में निम्नलिखित में से कौन अग्रणी था? तो कौन अग्रणी था? ये थे B M Malabari. B M Malabari. इनके साथ एक और थे, कभी कभी ऑप्शन में आ जाएगा, उनका नाम था एस एस बंगाली। यानी कि एस एस बंगाली और बी एम मालाबारी दोनों ने ही मिलकर जो है एज ऑफ कंसेंट एक्ट पारित किया। और इसमें प्रावधान है, ये पारित हुआ था अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, और इसमें प्रावधान है कि बारह वर्ष से कम आयु की कन्याओं का विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया गया था इस अधिनियम के तहत। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ इकसठ ईस्वी में स्थापित विधवा विवाह संघ का संस्थापक था? तो विधवा विवाह संघ का संस्थापक था वो थे महादेव गोविंद रनाडे। महादेव गोविंद रनाडे। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से इसमें कथन सही है। पहला दिया इसमें, राजा राम मोहन राय ने बंगाली में, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त का विरोध किया, सही है। दूसरा है, राजा राम मोहन राय ने न्यायालय में शासकीय भाषा के लिए अंग्रेजी के स्थान पर फारसी का समर्थन किया, ये गलत है। यानी केवल इसमें एक सही है, यानी केवल इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर दस है, कथन और कारण से। कथन दिया है, स्वदेशी आंदोलन के उत्कर्ष काल में बंगाल में सांप्रदायिक दंगे फूट निकले, सही है। कारण दिया है, ढाका के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में बंगाल के मुसलमान कृषक हिंदू जमींदारों के विरुद्ध विद्रोहरत हुए थे, ये भी सही है। ए और आर इसमें दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसने यह विनिमय प्रारंभ किया कि सभी लोक सेवाएं एक शिक्षा परिषद काउंसिल ऑफ एजुकेशन द्वारा कराई गई मुक्त प्रतियोगिता परीक्षा से भरी जाएगी और अंग्रेजी के ज्ञान को वरीयता दी जाएगी? तो ये किसका था, ये विनिमय प्रारंभ किया गया था? तो ये था लॉर्ड डलहौजी के। आंसर होगा D, Lord Dalhousie. Question number बारह है, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान स्वदेशी आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? स्वदेशी आंदोलन से संबंधित है, इसमें कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो वो है, इसका आंसर होगा ए, बंगाल में स्वदेशी आंदोलन का प्रमुख गान रविन्द्रनाथ टैगोर का अमार सोनार बांग्ला था। तो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के समय रविन्द्रनाथ टैगोर ने अमार सोनार बांग्ला की रचना की थी, जो कि स्वतंत्रता बांग्ला के राष्ट्रीय गीत बना, स्वतंत्र बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत बना। परंतु स्वदेशी आंदोलन का जो है ये प्रमुख गान जो है बंकिम चंद्र चटर्जी का वंदे मातरम था, न कि अमार सुमार बंगला। तो ये इसमें गलत है, यहाँ पर नहीं पूछा है। इसके अलावा सब सही है इसमें ये। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में मुस्लिम नेताओं में से एनी बेसेंट द्वारा स्थापित की गई होम रूल लीग में कौन सम्मिलित हुआ? तो इसमें सम्मिलित हुआ था मोहम्मद अली जिन्ना। आंसर होगा B, Mohammad Ali Jinnah. Question number पंद्रह है, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान होम रूल आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और नीचे कौन सा कथन इसमें सही है। चलिए देखते हैं, इसमें दिया है पहला, तिलक ने अपने होम रूल आंदोलन में स्वराज के प्रश्न को भाषाई राज्यों के गठन एवं देसी भाषाओं में शिक्षा के मुद्दे से जोड़ दिया था, सही है। दूसरा है, इलाहाबाद में जवाहरलाल नेहरू ने एनी बेसेंट की होम रूल लीग में प्रवेश ले लिया था, ये भी सही है। यानी दोनों सही है तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस कवि ने 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति की प्रशंसा करते हुए कविताएँ लिखी थी? तो वह कवि थे सुब्रमण्यम भारती। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन इसमें सही है। तो देखिए पहला दिया इसमें, नेहरू कमेटी की रिपोर्ट में शामिल कई मौलिक अधिकार बिना किसी बड़ी परिवर्तन के भारत के संविधान में भी उपस्थित थे, सही है। दूसरा है 1931 के कराची प्रस्ताव में उल्लेखित कई सामाजिक एवं आर्थिक अधिकारों को भारत के संविधान के अंतर्गत राज्य के निर्देशात्मक सिद्धांतों में व्यक्त मिली, ये भी सही है। इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन ने गांधी इरविन समझौता स्वीकृत किया? तो अधिवेशन था कराची का अधिवेशन और यह कराची में हुआ था और यह अधिवेशन हुआ था कब? 1931 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, उपरोक्त में से कौन सा कथन इसमें सही है। तो चलिए देखते हैं, इसमें पहला दिया है, बंबई में एस ए डांगे द्वारा गांधी एवं लेनिन नामक पुस्तिका प्रकाशित की गई तथा द सोशलिस्ट नामक प्रथम समाजवादी साप्ताहिक निकाला गया। और दूसरा दिया है, बंगाल में मुजफ्फर अहमद ने नवयुग निकाला तथा बाद में कवि नजरुल इस्लाम के सहयोग से लंगन की स्थापना की, ये भी इसमें सही है। तीसरा है, मद्रास में एम सिंगारवेलु ने लेबर किसान गजट की स्थापना की, ये भी सही है। यानी कि इसमें तीनों कथन विचार यानी सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, दो व तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और नीचे कूट से आंसर आपको निकालना है या कौन सा कूट इसमें सही है।
देखिए इसमें दिया है, विश्व युद्ध में ब्रिटेन के प्रयासों की सहायता के लिए 1918 ईस्वी में तिलक और गांधी जी ने धन तथा मानव साधन जुटाने के लिए गांवों में दौरा किया। और दूसरा दिया है, लखनऊ समझौते द्वारा मुसलमान नेताओं ने कुछ प्रांतों में अति प्रतिनिधित्व के बदले अधिसंख्य क्षेत्रों में कम प्रतिनिधित्व स्वीकार किया। तो ये भी सही है, यानी दोनों इसमें सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो इसमें दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर बीस है, कथन और कारण से। कथन है इसमें, कैबिनेट मिशन ने मुस्लिम लीग की पृथक पाकिस्तान राज्य की मांग को अस्वीकार कर दी, सही है। कारण है, कैबिनेट मिशन का मानना था कि पृथक पाकिस्तान राज्य में एक बड़े अनुपात में गैर मुस्लिम आबादी होगी एवं मुसलमानों की बड़ी आबादी पीछे भारत में छूट जाएगी, ये भी सही है। यानी ई और आर इसमें दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित में से कौन 1 अगस्त 1946 में घोषित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार में शामिल नहीं था? तो वे थे doctor S Radha Krishnan. Question number 22 है, निम्नलिखित पर विचार करिए, उपरोक्त में से कौन आईएनए कैदियों के पक्ष में लाल किले में चलने वाले मुकदमे में पैरवी की थी? तो मुकदमे में पैरवी किए थे आसफ अली, भूलाभाई देसाई, जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू, यानी सभी लोग किए थे। इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नलिखित में से कौन सा गांधी इरविन समझौते का अंग नहीं था? तो गांधी इरविन समझौते का अंग नहीं था तो वो था, आंसर होगा इसमें बी, रिहा कैदियों को समुचित मुआवजे का भुगतान। क्वेश्चन नंबर 24 है, खेड़ा के कृषकों के पक्ष में गांधी जी द्वारा सत्याग्रह आयोजित करने का क्या कारण था? तो गांधी जी का सत्याग्रह करने का क्या कारण था? तो इसका कारण था, आंसर होगा इसमें ए, अकाल पड़ने के बावजूद भू राजस्व की वसूली को निलंबित न करना, ये कारण था इसमें। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें सही नहीं होगा, आंसर होगा बी इसका, ये कथन सही नहीं है। कांग्रेस के 1920 के नागपुर सत्र में मोतीलाल नेहरू ने असहयोग का प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, ये सही नहीं है। इसका प्रस्ताव जो है 1920 में प्रस्तुत किया था सी आर दास ने। यहाँ पर मोतीलाल नेहरू दिया, सी आर दास ने किया था ये। क्वेश्चन नंबर 26 है, गांधी जी ने फरवरी उन्नीस में जब वे जेल में थे 21 दिवसीय अनशन क्यों घोषित किया था या किए थे? इसलिए किए थे ये, इसका आंसर होगा सी, यह उनके द्वारा सरकार को दिया गया जवाब था जो उसने लगातार भारत छोड़ो आंदोलन में लोगों द्वारा की जा रही हिंसा की भर्त्सना करने को कह रही थी। आंसर इसका सी होगा।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, नूनिया तथा मंगलिंग मलंगी जातियां निम्नलिखित में से किसमें दक्ष थी? तो ये दक्ष थी नमक तथा सोरा उत्पादन में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अब देखें इसमें विचार करके इसे कूट के आंसर से आपको आंसर सही लगाना है। तो चलिए देखते हैं इसको। पहला दिया इसमें, यद्यपि भारत का संविधान भारतवर्ष को राज्यों के संगठन के रूप में व्यक्त करता है, तथापि संघ एवं संघी जैसे पद संविधान में भारतवर्ष के संदर्भ में कई स्थानों पर प्रयुक्त हैं। तो ये तो सही है। दूसरा दिया है, संविधान द्वारा संविधान सभा द्वारा अपनाई गई तथा भारत के संविधान में समाविष्ट प्रथम तीन श्रेणियों के राज्यों एवं क्षेत्रों का उल्लेख करती है तथा राजसी राज्य ब्रिटिश भारतीय प्रांत अंडमान एवं निकोबार द्वीप। तो ये इसमें गलत है, केवल एक सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कथनों पर विचार करना है और कौन सा इसमें कूट सही होगा। तो चलिए देखते हैं इसमें। दिया यद्यपि प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि को प्राथमिकता दी गई थी, तथापि योजना अवधि के अंत तक कृषि उत्पादन में नाम मात्र की बढ़ोतरी। ये तो सही है, कृषि को प्राथमिकता दी गई थी प्रथम पंचवर्षीय योजना में। दूसरा दिया है, भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर के लौह इस्पात संयंत्र प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित किए गए थे। तो ये इसमें गलत है, ये प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत नहीं किए गए थे, ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत किए गए, जबकि यहाँ पर प्रथम दिया है। तो इसमें भी केवल एक सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर तीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भारत के उत्तरी भाग पर चीन द्वारा किए गए आक्रमण के समय भारत का रक्षा मंत्री था? तो उस समय रक्षा मंत्री थे उन्नीस सौ बासठ में जब आक्रमण किया गया तो थे B K Krishna Menon, B K Krishna Menon. तो इस समय भी चीन और भारत में जो युद्ध छिड़ा हुआ है, तो इस समय भी पूछ सकता है क्वेश्चन ये करंट टाइप से, यहाँ पर उन्नीस सौ बासठ में देकर दो हज़ार बीस दे सकता है और रक्षा मंत्री का नाम पूछ सकता है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।